दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया ही होगा दोस्तों। तो अगर आप मीशो पे ऑनलाइन सेलिंग शुरू करना चाहते हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले आपको रिक्वायरमेंट रहेगी कि जीएसटी की। पहले रिक्वायरमेंट रहेगी जीएसटी की, फिर उसके बाद में आप जो प्रोडक्ट सेल करना चाहो। और प्रोडक्ट अगर आप सेल करना चाहते हो तो आपके लिए सबसे बेस्ट प्रोडक्ट रहेगा कि आप ऐसे प्रोडक्ट सेलेक्ट करो जिसमें ज़्यादा मतलब साइज़ का दिक्कत नहीं रहता है। ख़ास करके जैसे कोई आता है, जैसे प्रोडक्ट हुआ, जैसे मतलब पैंट हुआ, शर्ट हुआ, टी शर्ट हुआ, इस तरह का क्या होता है, इसमें रिटर्न का चांस ज़्यादा रहता है। जैसे चप्पल हुई तो साइज़ का मैटर रहता है तो इसमें रिटर्न का ज़्यादा दिक्कत रहता है। लेकिन अगर आप ऐसी कैटेगरी सिलेक्ट करते हैं जैसे कि दुपट्टा हुआ, साड़ी हुई, और जैसे आप वही सेल कर रहे हो, हाँ भाई वही प्रोडक्ट है जिसमें साइज़ का मैटर है, तो मैं बता दूँ उसमें आप ऐसा रखो कि दो साइज़ ही रखो, या तो मीडियम और लार्ज। खास करके शुरू में अगर आप शुरू कर रहे हो तो खास करके आप मीडियम रखो, क्योंकि मीडियम रखोगे तो आपका प्रोडक्ट जो होगा मीडियम ऑर्डर होगा, और सामने से जो आदमी मंगाएगा, जो कस्टमर मंगाएगा तो मीडियम ही मंगाएगा। तो इससे क्या होगा कि प्रोडक्ट आपका रिटर्न कम आएगा। और जीएसटी के लिए काफ़ी लोग परेशान रहते हैं कि भाई ये जीएसटी में हर महीने वो मतलब वो पूछते हैं तो बताते हैं कि भाई प्रोडक्ट में सब पूरा वो है। तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसमें क्या होगा कि इस आपका सारा काम जो होता है वो सीए देखता है, तो वो वो जो दिक्कत है वो सीए की दिक्कत है। सिर्फ आपको क्या है, रिटर्न फाइलिंग में आपको जीएसटी फाइलिंग में आपको वो बताना पड़ेगा कि आपका मीशो का आईडी पासवर्ड बताना पड़ेगा, उसमें का जो होगा वो निकाल लेगा। और मंथली क्या होता है, में आपका जो पैसा आता है, जो जैसे मीशो आपने चालू कर दिया और मीशो का जो पैसा आता है अकाउंट में, तो उसका आप वो आईटीआर वाले जो सीए होंगे वो आपसे एड्रेस पूरा स्टेटमेंट मांगेंगे, तो आप बैंक से या फिर ऑनलाइन स्टेटमेंट निकाल के उनको दे सकते हैं। तो क्या होगा, वो आप उनको दे दोगे तो वो अपने हिसाब से सब सारा सेटिंग करके। और आप मीशो शुरू करते हो तो आपको क्या-क्या दिक्कतें आती हैं, क्योंकि क्या होता है आप देखोगे यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें आती हैं कि फ्रॉड है, ये है, वो है। तो आप किसी भी प्लेटफार्म पर सेल करोगे तो वो दिक्कत हर सभी पे आएगी। बस क्या है, मीशो पे थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन मीशो पे ऐसा है कि मीशो जितना जल्दी आपको ऑर्डर देना शुरू करेगा उतनी जल्दी कोई भी प्लेटफार्म इतनी जल्दी आपको ऑर्डर नहीं देगा। और ये इसमें क्या होता है, मीशो में हर हर महीने सेल आती है। तो ऐसे अगर आपका प्रोडक्ट 10-20 ऑर्डर आएगा तो मंथ महीने में कोई ए, मतलब 4-5 दिन का ऐसा टाइम आता है तो उसमें आपका अगर 10 ऑर्डर आता है तो आपका करीब 50 या 100।
और एक बात अपने ध्यान में रखो कि जैसे आप प्रोडक्ट सेलिंग करना, आपका ऑर्डर आने लगा तो ये ध्यान में रखो कि आपको आ, महीने में, दो महीने में, छः महीने में आपको और भी प्रोडक्ट डालने रहेंगे। और इसमें क्या होगा कि आप जैसे ख़रीद के लाते हो तो आप ये अपने माइंड में रखो कि हाँ भाई मेरा थोड़ा सेल बढ़ेगा और थोड़ा मुझे सेलिंग के बारे में जानकारी हो जाए। तो फिर आप क्या करो कि आप कोई भी प्रोडक्ट जो आपको लगे कि हाँ ये चीज़ मैं बना सकता हूँ, खास करके क्लोथिंग वाली चीज़ में, तो उसको आप घर पे बनाना शुरू करो। तो धीरे धीरे क्या होगा कि जब आपका खुद का जैसे मतलब जो ख़रीद के आप लाओगे तो उस पर क्या होगा, वो सामने वाला चालीस पचास रुपये या बीस रुपये तीस रुपये रखेगा ही। लेकिन अगर वही चीज़ आप खुद बनाओगे तो उसमें आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो इसलिए आप ये माइंड में रखो कि हाँ भाई शुरू में एक बार बाहर से दस बार पाँच महीने छः महीने बाहर से आप प्रोडक्ट ख़रीद के लाओ, लेकिन भविष्य आप ये ध्यान में रखो कि हाँ भाई मुझे अपना खुद का प्रोडक्ट बना के खुद का सेल करना है।